नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल Fantasyduniya में। दोस्तों वीडियो में ना हम लोग इन डेप्थ में एनालिसिस करेंगे ECS SWITZERLAND T10 का ना आज का दिन का जो खेला जाएगा दोस्तों पहला मैच, मतलब 12-15 में ये मैच स्टार्ट होगा। दोनों ही टीम के बारे में ना आपको कंप्लीट एनालिसिस मिलेगा इन डेप्थ में, ठीक है। दोनों अपना पहला मैच खेलेगा इस टूर्नामेंट में। 11 टीम है टूर्नामेंट में, पहला दिन 4 खेल चुका है जितना मुझे याद आ रहा है, एंड ये इस दिन भी 4 खेलेगा शायद, और अगले दिन फिर 3-2 जो भी है रेशियो आ जाएंगे। जब एनालिसिस करूंगा ना आपको समझ में आ जाएगा। देखो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो में ना इनके प्लेयर्स के, अ, प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर दूंगा मैं आपको। फिर, अ, एक चीज़ जो अलग है जो हर जगह पे नहीं मिलता है वो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, मतलब अगर मैच में नेसेसरी हुआ ना 2023 डोमेस्टिक ओवरऑल का जो रिकॉर्ड है ना पूरा क्लब में जो बेस्ट परफॉर्मर है वो भी मैं इस वीडियो में ऐड करता हूँ, ठीक है। तो आप अगर गाइस चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो वीडियो इस वीडियो चैनल में, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगले मैचेस के अपडेट्स के लिए शायद लाइव भी मैं आ सकता हूँ इस मैच का। और द हंड्रेड वुमेन्स जो होगा ना, देखो मेंस वाला जो मैच है ना, सच बता रहा हूँ मैं कवर नहीं कर रहा हूँ, बट वुमेन्स वाला मैं ट्राई करूँगा कवर करूँ, क्योंकि मुझे वुमेन्स बहुत पसंद है, मतलब वुमेन्स क्रिकेट बहुत पसंद है, डोंट टेक it otherwise, मतलब उल्टा पुल्टा मत सोचो। तो एनालिसिस करते हैं, एनालिसिस, अ, के तरह लाइक करके स्टार रखना। अगले मैचेस के coverage, final update, demo team के लिए दोस्तों जुड़ सकते हो टेलीग्राम, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में आपको मिलेंगे। लिंक में प्रेस करना है और रिडायरेक्ट हो जाना है दोस्तों टेलीग्राम चैनल। आते एनालिसिस पॉइंट में, ये मैच इंडियन टाइम स्टार्ट कब होगा, 12:15 में। 100 रन यहाँ पे एवरेज स्कोर बन सकते हैं दोस्तों। हो दोस्तों WTG ZLS के बीच होगा ये मैच। 100 120 भी बन सकता है, बट मुझे लगता है 120 मुश्किल है इस मैच में बनना। एक सौ, एक सौ दस के करीबी रन बनना चाहिए मैक्सिमम, ठीक है। ZLS से ध्यान देना, ZLS में पता है आपको दो बहुत बहुत अच्छे प्लेयर है, एक है हसानी, दूसरा है रंजीत रामाकृष्णा। ये ना अलग क्लब से आ रहा था, CTV कुछ ऐसा क्लब नेम है इनका, उस क्लब से दोनों बंदा खेल के आ रहा है। तो यहाँ पे ना थोड़ा गेम अलग बन सकता है दोनों के लिए। मैं दोनों को रखूंगा, दोनों का बैटिंग पोजीशन ना अभी भी कंसर्न है, मतलब एग्जैक्ट नहीं बता पा रहा हूँ। ये उस क्लब के लिए ओपनिंग और वन डाउन टू डाउन खेलता था, बट इस क्लब में इनको कैसे यूज़ करेगा ये तो मैनेजमेंट के ऊपर है ना। अलग क्लब से जब आता है क्या करते हो आप, अपने बंदे को पहले ना प्रमोट करते हो बेटर प्लेयर्स को, उसके बाद न्यू प्लेयर्स को। बट अनडाउटेडली इनका रेपुटेशन बहुत हाई है अपने क्लब्स के लिए, leading run getter and wicket taker थे दोनों बंदे, ठीक है। अंकुश लाल आएगा, फिर दफ्तारी कुछ ऐसा होगा इनका बैटिंग ऑर्डर फिर से। देखो विकी में आपको दो प्लेयर मिलेगा, अमित कुमार और सरफराज अहमद। ये पाकिस्तान से सरफराज अहमद वहाँ पे जाके खेल रहा है, नहीं यार सरफराज अलग है, सेम नाम का ना हज़ार बंदा मिलेगा। तो अमित कुमार सरफराज को हम लोग फिलहाल भूल जाते हैं, ठीक है। दो ऐसे प्लेयर है जिनको हम लोग भूल जाएंगे। अंकुश लाल 13 मैच में 24 के एवरेज से 283, point to be noted.
अगर दोस्तों हसानी और रामकृष्णा खेला तो इनका रोल रिड्यूस होगा। अगर दोनों बंदा नहीं खेलता है, अंकुश लाल आपको टॉप थ्री में बैटिंग करते हुए दिखेगा, तब ले लेंगे। आकाश वाधवा मुझे लगता है ओपन कराएगा, 43 का एवरेज है दोस्तों, रेपुटेशन अच्छा है, रन 300 है 12 मैच में। जो एवरेज रन ना मैच नहीं हो रहा है क्योंकि बहुत सारे मैच में मिड ऑर्डर एंड not out भी गया है। आ, लोकेश वर्मा छः मैच में 16, भूल जाओ इसको। शेषु ममीला पिल्ली 12 मैच में 67 रन, इग्नोर करो, इग्नोर। रंजीत रामाकृष्णन 13 डोमेस्टिक ओवरऑल मैच में ना, अलग क्लब में था, 210 रन ठोका है अट्ठावन ओवर में 19 wicket, best of best player लग रहा है मुझे इस टीम का। रंजीत हाईली सिलेक्टेड है जनता का, मैं भी रखूंगा अपनी टीम में। मयूर दफ्तारी डोमेस्टिक ओवरऑल में 15 मैच में 18 विकेट इसके पास भी है, रन थोड़े से कम है बट 18 विकेट है 43 ओवर में, not a bad choice. Ranjit Ramakrishnan, Mayur Daftari, ठीक है दोनों। तीसरा कनिक शाह 15 मैच में 11 विकेट, विकेट थोड़ा सा कम है बट इसके पास ना दो सौ चौरासी रन है, अच्छा हिटिंग कर लेता है दोस्तों, 22 का एवरेज से रन है, चाहो तो ट्राई कर सकते हो। निकोलस सलोनेल 6 मैच में छप्पन का एवरेज बहुत होता है, इनके इनके रिस्पेक्ट में बहुत होता है, 25 ओवर में ना 5 विकेट है, बहुत सॉलिड डिफेंशियल है, अगर खेलता है तो ट्राई कर सकते हो दोस्तों। निकोलस सैलोनेल अगर खेलता है तो चांसेस मुझे ना थोड़े से कम दिख रहे हैं बट खेलता है तो मैं ले लूंगा, ठीक है। निकोलस सैलोनेल वन डाउन से टू डाउन बैटिंग कर सकते हैं खेलते हैं तो। सेंथिल लक्ष्मणन पंद्रह मैच में एक सौ बिरासी रन, चौवालीस ओवर में दस विकेट है। अश्विन प्रकाश टी टेन का ना लौता एक्सपीरियंस प्लेयर, सात मैच में पाँच ओवर में एक विकेट है। टी टेन में कुछ खास रिकॉर्ड नहीं था बट इस टीम में ना इनका रोल थोड़ा बढ़ेगा। बट देखो एक चीज़ डोमेस्टिक ओवरऑल में ना क्या है ऐसा, छः मैच में ना बंदे ने सिर्फ अठारह ओवर डाला है और पाँच विकेट भी निकाला है। ऐसा नहीं कि बहुत खराब है बट डिसेंट है, उतना हाई नोट्स नहीं है कंपेयर टू जो मैंने आपको तुरंत से पहले रंजीत बताया ना। उसके बाद अंकुश हसानी, ये भी बाहर से आ रहा है बट प्लेयर सॉलिड मुझे देखा, बारह मैच में इकतीस का एवरेज से three forty two run, forty seven over में अठारह विकेट। डोमेस्टिक ओवरऑल मतलब T ten, one day, T twenty सब कुछ है, इसलिए ना बारह मैच में आपको फोर्टी सेवन ओवर दिख रहा है। सरब कुमार सुब्रमणि पंद्रह मैच में तेरह विकेट, चौंतीस ओवर, चाहो तो ग्रैंड लीग में यूज़ करो। अका के लो में तेरह मैच में चौंतीस ओवर में बारह विकेट, दोनों बंदा खेल रहा है तो बॉलिंग करेंगे। देखो अब क्लियरली मैं बता रहा हूँ, सब तो नहीं खेलेगा ना एक साथ, सब बॉलर तो एक साथ नहीं खेलेगा, not possible. अब जो खेलता है उनके बीच दोस्तों जो टॉप परफॉर्मर है उनको खींच के निकालना पड़ेगा और अपनी टीम में ठोक देना पड़ेगा उनको, ठीक है। कौशिक कोहली एक मैच में दो ओवर, और ये चार पांच प्लेयर ना मुझे रिकॉर्ड सही में बोलूँ तो मुझे मिला नहीं, मैं बहुत ढूंढने का कोशिश किया पर चलो कोई बात नहीं, इतने सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड ऑलरेडी हमारे पास है। अगर ये इनमें से कोई बंदा खेलता है ना, एक बार और देखूंगा मुझे शायद मिल जाएगा अगर खेलता है तो, क्योंकि देखो बहुत सारा ना एस्पेक्ट काम करता है, मुझे लगता है शायद ये ना ही खेले, बट अगर खेलता है तो मैं ट्राई करूँगा अपना बेस्ट कि मैं आपको ना स्टैट दे पाऊँ, ठीक है। डब्ल्यू टी जी से हम लोग आते हैं, इनसे कंथन ओपन करेंगे थंगादा वेल के साथ, फिर अख्तर, फिर कसुम शरीफ जाए, फिर योगा थारन, हलीम, ऐसा होगा कुछ इसका बैटिंग ऑर्डर। इस इस टीम का ना मुझे क्या लगा, इस टीम का ना मुझे बॉलिंग यूनिट ना डिसेंट लगा, बुरा नहीं लग रहा है, डिसेंट है, पर इनका ना बैटिंग मुझे वीक लगा है। क्यों पता है, देखो रिकॉर्ड में देखो, ये वीकी में मैं रखूंगा कंथन और अख्तर में से जो वीकी करेगा उसको लूंगा। देखो बहुत कंफ्यूजिंग है, पंद्रह मैच पंद्रह का एवरेज से वन सिक्सटी नाइन रन, सोलह मैच सोलह का एवरेज से दो सौ छः रन। दोस्तों दोनों ऑलमोस्ट सेम है, जो वीकी करेगा ना एक क्वेश्चन होगा कि चलो वीकी से अगर कुछ पॉइंट दे देंगे तो बढ़िया बात, तो ट्राई करेंगे, बट जितना मैंने नोटिस किया ना, कंथन ओपन करता है, अख्तर वन डाउन खेलता है। दीपक झा सोलह मैच में एक सौ पंद्रह रन, इग्नोर करेंगे इनको, क्यों लेंगे नहीं लेंगे ना। अब्दुल रहमान को भी नहीं लूंगा, चौदह का एवरेज है, चौदह डोमेस्टिक ओवरऑल मैच के बाद। कयूम शरीफ जाए, इस बंदे ने ना बारह मैच में पैंतीस का एवरेज से दो सौ अठहत्तर ठोका है, प्लस सत्तावन ओवर में छब्बीस विकेट, मतलब ये बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकता है, मस्ट भी प्लेयर होता है कयूम शरीफ जाए। फिर दोस्तों कुमारू कुलासिंघम ग्यारह मैच में दस विकेट पैंतीस ओवर, चाहो तो ट्राई कर सकते हो बॉल फर्स्ट। एस योगा सारा छः मैच में ग्यारह wicket, not a bad choice. Wicket taking ability देखो बंदे के पास ऑलमोस्ट दो है, छः मैच में इक्कीस ओवर डाला, वेरी डिसेंट, ग्यारह विकेट है। वसीम ने नौ मैच तीन ओवर कुछ खास नहीं है। नरेश कुमार थगाबादीबिल जो भी नाम है, पाँच मैच में एक ओवर एक विकेट है, बट इस टाइम डोमेस्टिक में ना चौदह मैच में तीन सौ इकतालीस रन अट्ठाईस के एवरेज से बनाया, उनचालीस ओवर में इक्कीस विकेट। ये मस्ट भी प्लेयर है और ओपन कर रहा था डोमेस्टिक में, ठीक है। टी टेन में कुछ खास रिकॉर्ड नहीं था, पाँच मैच में सिर्फ सात रन, बट टी टेन में जो क्लब के लिए खेलता था उसमें कितना अच्छा अच्छा प्लेयर था वो भी तो मैटर करता है ना बंदा। गुशलाभन संधिरासेकरन छः टी टेन मैच में चौवन रन, नौ ओवर में छः विकेट, वेरी डिसेंट है। जूरिक क्रिकेट क्लब के लिए खेल चुके ऑलरेडी टी टेन, एक्सपीरियंस प्लेयर है, मेरी टीम का मस्ट पिक है दोस्तों, और कैप बीसी भी बना सकते हो। बैटिंग थोड़ा सा कंसर्न है, शायद बैटिंग नीचे करे, बॉलिंग से पॉइंट जरूर देंगे। थिवाकरन सेल्वानागम पाँच मैच सोलह ओवर जीरो विकेट है। कनागन विंसेंट आठ में सात ओवर एक विकेट है। इमामुल्ला हशमी छः ओवर छः मैच में ना चौदह ओवर में चार विकेट है। अब देखो इलान किरण रविंद्रन छः टी टेन मैच में ना ग्यारह ओवर चार wicket, not a bad choice. T ten में कुछ ऐसा रिसेंट रिकॉर्ड है। डोमेस्टिक ओवरऑल में आठ मैच अठारह ओवर सात विकेट, रिकॉर्ड डोमेस्टिक में ना उतना खास नहीं है। जैसे कि मैंने इनका ओपोनेंट से एक प्लेयर के बारे में बताया ना, दो प्लेयर ऐसे हैं जिनको ग्रैंड लीग में हम लोग ड्रॉप रोटेट करने वाले हैं दोस्तों। आफ्टर टॉस I hope दोनों ना खेले तो हम लोग को ना कंफ्यूजन रिड्यूस होगा। पाँच मैच में ललगुल का पंद्रह ओवर सात विकेट है। निरोजन का है दोस्तों ग्यारह मैच में अट्ठाईस विकेट, क्या विकेट टेकिंग है निरोजन। मन्नी का भास्कर अगर खेलता है तो ले लूंगा मैं दोस्तों, छप्पन ओवर में अट्ठाईस विकेट। देखो यहाँ पे मैं रिकॉर्ड इसीलिए आपको देता हूँ ताकि ना आप समझो, परखो, जांचो, फिर आजमाओ, ठीक है। एम चकारी ग्यारह मैच में तेरह विकेट है पैंतीस ओवर में। पचा सिबरातुल्ला पंद्रह मैच में अठारह wicket, not a bad choice. बहुत सारे अच्छे अच्छे बॉलिंग ऑप्शन दिख रहे हैं आपको। सकीना छः मैच पंद्रह ओवर में छः विकेट है। मुजीब मोहम्मद पाँच मैच नौ ओवर में दो विकेट है। नजी नसीबुल्ला दस मैच चौंतीस ओवर में सात। और दोस्तों पीरिनपन का पंद्रह मैच में तेईस विकेट, अच्छा विकेट टेकर है दोस्तों पीरिनपन। अब देखो दो हज़ार तेईस में इस टीम से ना डोमेस्टिक में कैसा परफॉर्मेंस निकाला था, क्योंकि इसके इसके इस टीम से ना बहुत ज़्यादा बाहर से प्लेयर नहीं है, तो मैं सोचा कि इसके रिकॉर्ड भी दिखा दूँ। बैट्समैन से नरेश कुमार का सबसे ज़्यादा रन था चौदह में तीन सौ इकतालीस, पी योगी रन का पंद्रह में टू नाइन्टी सिक्स, शरीफ जाई का बारह में दो सौ अठहत्तर, अख्तर का सोलह मैच में दो सौ छः। बॉलर में से देखो निरोजन का ग्यारह मैच में दोस्तों अट्ठाईस विकेट है। उसके बाद शरीफ शरीफ जाई यहाँ पे भी है, नाम यहाँ पे भी है, तो एक अच्छा captain vice captain pick. Yogatharan नाम यहाँ पे भी है दोस्तों, योगथरन नाम यहाँ पे भी है, तो अच्छा प्लेयर है हमारे पास as player. Naresh Kumar as opener run भी है सबसे ज़्यादा और विकेट भी है, वेरी डिसेंट। तो ये चार प्लेयर ना मुझे बहुत डिसेंट दिख रहा है, ये चारों प्लेयर इनमें से थोड़ा सा ऑफ है ये बैटिंग से, बट यार बॉलिंग से ग्यारह में अट्ठाईस बहुत होता है, बट ये तीनों प्लेयर मस्ट पिक है। चौथा प्लेयर ये भी होना चाहिए। संथीरा सेकरा सोलह में इक्कीस था, पचा का पंद्रह में आठ और चराकाई का दोस्तों था चखाराई का था ग्यारह में तेरह विकेट। चलते हम लोग ड्रीम इलेवन टीम में। उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार क्यों नहीं कर रहे हो और कोई रीज़न तो बताओ बताओ कमेंट करके, तब मैं वो रीज़न भी ऐड कर दूंगा, ताकि आप लाइक करो, शेयर करो दोस्तों के साथ और टेलीग्राम जुड़ जाना for final update, for future update, ठीक है। चलते हैं हम लोग ड्रीम इलेवन टीम में। गाइस फिलहाल ये रहेगा मेरा ड्रीम इलेवन टीम, जहाँ पे कैप्टन है दोस्तों एन थंगावदा, जो भी नाम है समझ रहे हो ना, नरेश कुमार है, हाशमी है बीसी। ये मेरे हिसाब से ना एक बढ़िया वाइस कैप्टन पिक है, मैं सोच रहा था इनफैक्ट, बट ये वन डाउन करेगा, ये ओपन कराएगा, ठीक है, ये भी ओपन करा रहा है, इसके कैप्टन बनाया। वाधवा रोटेट कर सकते हैं हम लोग आफ्टर टॉस देखते हुए। एक अंथन हमारे पास है और इनके जगह ना एक और दो सौ छः जो बनाया ना सोलह मैच में सोलह का एवरेज, उसको भी ले सकता हूँ अगर विकी कराता है तो, ठीक है। जी संधिरासा जो भी नाम है, दफ्तारी हमारे पास है, आर रामाकृष्णन हमारे पास, रंजीत रामाकृष्णन, ई रविंद्रन, एन मनिकावा, जो पी ओगथेरन। फिलहाल ऐसा रहेगा इनका नाम, थोड़ा मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है और पता है यहाँ पे कितना ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। स्टिल मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, काम कर रहा हूँ आप लोग के लिए। चलो चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो एंड छूट जाओ दोस्तों Telegram for final update, for future update. Thank you yes, मिलते हैं मैच टाइम पे।